यह दखे कितना भीड है आज इस साइड भी है और उस साइड भी है ज़र भी आप देखेंगे जैसे मैंने दिखाया था आपको आज काफी यदा भीड है जैसी राम मैं पहुन याद हो गाइस आज काफी जादा गर में थी सुबहे से बट इस टाइन बहुत देश हवाद चल लिए देखेंगे आज तो बारिस होगी तो बारिस होनी चेहिए चले चलते हैं आगे दिखाते हैं कितने बीड है आज आयोद्या में कितने पैदल चल ले हैं पाइसा पता नहीं हो इलोग यह तो बस बाहर होंगी इसलिए इलोग पैदल चल ले हैं कितने प्यारा लग रहा है यह सीन काले काले बादल देखेंगे पूरे सूरज को ठक लिए हैं इधर देखें बहुत ऐसे हुए इधर काले बादल पूरे इधर आज बहुत बगार हुआ है अभी हमें इधर संगाले के पास और बहुत अच्छी हवाद चल लिए इस टाइम अब जाके थोड़ी रात मिली है गर्मी से क्ल भी गर्मी बहुत तेज थी आज भी बहुत तेज गर्मी लेकर इस टाइम थंड़ा हुआ है क्योंकि बारिस का मौसम हो रहा है तो बारिस हो जाएगा तो ज्यादा ठीक रहेगा यह देखें निया घाट करना जाए आज निया घाट हमारा और साम का टाइम हो गया है तो इस सावन का महीन चालो होने वाला है तो उसकी गवस्ता चालो हो गई है चलते इसके अंदर आपको छोड़ी लाइटे लगी है और यह सरी मदी के पास जा रहा है यह रास्ता इस देखिए काफी प्यारा यह ऊबर इशकी पास छोड़ी लाइट लगी है और यहाँ पर देखे वाहा अरती होने वाली है और लाइटों से थोड़ा जग्वा है एक ताब प्यारा लग देखिए आरती की तैयारी शुरू होने वाली है मंड़क सजाय जा रहा है यहां महां आरती होने वाली अभी साइड देखिए किते काले-काले बादल है यहां पर आज काफी प्यारा लग रहा है यह सरीयो न दी अपनी साम हो गई है कि देखिए और काफी ब्यारा लिखा हुआ है आयोद्या चलते हैं उपर बाइक उपर कड़ी हुई है काफी अच्छा लगता यहां की आरती और आपी जब आये तो आरती ज़रूर यहां पर करकी जाएगा देखो साम के टाइम ओबर बीच पर किता बीड़ है यहां पर आज काफी जादा बीड़ है विद्धामी हमारे यह देखिए इस साइड भी और इस साइड भी च्योंकि अब तो आज आने वाले हैं सब आप आफी बीड़ है और आप देखेंगे जिसे मैंने दिखाया ता आपको आज काफी ज़रूर यह दा बीड़ है अगर यह वीड़ आपको अच्छे लगे तो लाइक और तस्क्राइब दीजेगा में देखिए पाई